Hello guys, myself Shubham Agarwal from team Ashish. तो अब अपन आ गए अपनी नेक्स्ट Video पे vitamin B9 Folic Acid, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट folic acid, इसमें भी कैसे डिस्कस करेंगे, सबसे पहले केमिस्ट्री, उसके कोएंजाइम्स फंक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसकी डेफिशिएंसी मैनिफेस्टेशंस भी इंपॉर्टेंट है, सोर्सेस, आरडीए और लास्ट में फोलेट एंटागोनिस्ट, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये भी कई बार क्वेश्चन आता है फोलेट एंटागोनिस्ट, ठीक है। तो स्टार्ट कर रहे हैं। Folic acid लेटिन वर्ड है ये, इसका मतलब होता है, लेटिन कहाँ से आया, फोलियम, और फोलियम का मतलब क्या होता है, लीफ, ठीक है। तो ये ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जो होते हैं उनके अंदर मेजर सोर्स होता है उनका, तो ये नाम वहाँ से आया है, ठीक है। अगर इसके स्ट्रक्चर की अगर अपन बात करें, केमिकल स्ट्रक्चर की अगर अपन बात करें, तो स्ट्रक्चर नहीं बनाएंगे, पर इसके तीन कंस्टिट्यूएंट होते हैं, इसके अंदर तीन कंस्टिट्यूएंट होते हैं। टेरिडीन जो होता है, टेरिडीन ग्रुप जो होता है वो लिंक्ड होता है पाबा के साथ, लिंक्ड विथ पाबा। पाबा क्या है, पैरा अमीनो बेंजोइक एसिड, ठीक है। तो टेरिडीन ग्रुप जो होता है वो पाबा के साथ लिंक होता है और इसको अपन बोलते हैं टेरोइक एसिड। ये दोनों जब साथ में जुड़ जाते हैं तो इसको अपन बोलते हैं टेरोइक एसिड, ठीक है। और ये इनके साथ में फिर टेरिडीन और पाबा के साथ में ग्लूटामिन ग्रुप ऐड हो जाता है, ग्लूटामेट ऐड हो जाता है टू फॉर्म folic acid. और folic acid को ही अपन क्या बोलते हैं, टेरोइल ग्लूटामिक एसिड, ठीक है। तो टेरोइक एसिड बना, सबसे पहले कैसे बना, टेरिडीन और पाबा, और फिर ग्लूटामेट ऐड हो गया तो क्या बन गया, टेरोइल ग्लूटामिक एसिड या फिर folic acid, ठीक है। तो ये इसका स्ट्रक्चर है। इसमें एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना कि folic acid का जो एब्जॉर्प्शन होता है, folic acid का जो एब्जॉर्प्शन होता है वो कहाँ से होता है, अपर पार्ट ऑफ जेजुनम से, अपर पार्ट ऑफ जेजुनम से folic acid का एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है। जेजुनम में इसका एब्जॉर्प्शन होता है, फिर ये लीवर में जाएगा और लीवर में फिर इसके कोएंजाइम्स प्रोड्यूस होंगे, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें हमेशा ध्यान रखना, एक होता है आयरन, एक होता है folic acid और एक होता है विटामिन बी ट्वेल्व, ठीक है। और इंटेस्टाइन कैसे याद रखते हो आप, ड्यूडनम, जेजुनम और इलियम। तो आयरन का एब्जॉर्प्शन होता है ड्यूडनम में, folic acid का जेजुनम में और बी ट्वेल्व का इलियम के अंदर, ठीक है। ये बहुत काम आएगी ये तीनों चीज़ें। ये विटामिन अभी इससे कुछ लिंक नहीं है, ये आयरन वायरन पर, ठीक है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। ये तीनों चीज़ें साथ में ध्यान रखो तो अच्छे से रहता है, ठीक है। तो ये अपन ने बात करी। अब अपन इसके कोएंजाइम फंक्शन की बात करते हैं, कोएंजाइम फंक्शन, ठीक है। तो ये जो folic acid जो होता है, folic acid जो होता है ये आपका कन्वर्ट होता है सबसे पहले डाईहाइड्रोफोलिक एसिड के अंदर, ठीक है, डाईहाइड्रोफोलिक एसिड के अंदर, और उसके बाद एक्टिव फॉर्म जो इसका होता है वो होता है tetrahydrofolic acid, T H F A tetrahydrofolic acid और डाईहाइड्रोफोलिक एसिड, ठीक है। ये टी एच एफ ए और ये सब अभी मैं बताऊंगा, आपने सब पढ़ रखा है इसके रिएक्शंस और वो, ठीक है, पर वो आगे आएगा अभी, ठीक है। तो कैसे होता है ये, कौन सा एंजाइम होता है, सेम एंजाइम होता है दोनों रिएक्शन में, फोलेट रिडक्टेस और सेम फोलेट रिडक्टेस, ठीक है। इसमें रिक्वायरमेंट होती है एन ए डी पी एच की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। एन ए डी पी एच से एन ए डी पी प्लस बनता है, इसमें भी एन ए डी पी एच की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो सबसे पहले तो बनता है आपका सेवन एट डाइहाइड्रोफोलिक एसिड और उसके बाद five six seven eight tetrahydrofolic acid, ठीक है। तो ये आपका एक्टिव फॉर्म होता है, ये होता है एक्टिव कोएंजाइम फॉर्म जो होता है वो टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड, जो अपन बात करते आए हैं हमेशा से टी एच एफ, ठीक है। तो ये अपना कोएंजाइम फंक्शन है। अब ये टी एच एफ कहाँ पड़ा था बताओ? टी एच एफ अपना एक्टिव फॉर्म बन गया टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड, कहाँ पड़ा था? इस carrier of one carbon groups, one carbon metabolism पे जाओ, सीधी जो भी रिएक्शन है सबकी सब यहाँ छाप दो, फोलिक एसिड के रिएक्शन कंप्लीट, ठीक है। वन कार्बन मेटाबॉलिज्म में मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल है फोलिक एसिड का, ठीक है। वो अपन ने कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म में कवर कर लिया है, ठीक है। तो इसकी जो रिएक्शंस होती है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पांच रिएक्शन आपको ध्यान रखनी है। वो रिएक्शन यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको, बाकी वन कार्बन मेटाबॉलिज्म इसके साथ रिवीजन कर लोगे तो बहुत मज़ा आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहली रिएक्शन होमोसिस्टीन टू मिथियोनिन में इसका रोल होता है, और उसमें कौन सा वन कार्बन ग्रुप होता है? मिथाइल टी एच एफ, ठीक है, मिथाइल टी एच एफ। उसके बाद ग्लाइसिन टू सीरीन पढ़ा था अपन ने, ठीक है, अमीनो एसिड मेटाबॉलिज्म में, उसमें कौन सा था? मिथाइलिन टी एच एफ, ठीक है, मिथाइलिन टी एच एफ। फिर एक अपन ने थाइमिडाइलेट सिंथेस रिएक्शन पढ़ी थी न्यूक्लियोटाइड मेटाबॉलिज्म में, डी यू एम पी से डी टी एम पी बन रहा था, कौन सा एंजाइम था? थाइमिडाइलेट सिंथेस, और उसमें कौन सा था? मिथाइलिन टी एच एफ, ठीक है, उसमें भी मिथाइलिन टी एच एफ था। एक अपन ने हिस्टिडीन, जो हिस्टिडीन अमीनो एसिड होता है उसका क्या होता है कि हिस्टिडीन जो होता है वो सबसे पहले तो कन्वर्ट होता है फिग्लू में, form amino form imino glutamic acid में, और फाइनली फिर ये होता है ग्लूटामेट में कन्वर्ट, ठीक है। और इस स्टेप के लिए चाहिए होता है टी एच एफ, ठीक है। तो इसलिए अपन अभी इसकी डेफिशिएंसी पढ़ेंगे कि मान लो अगर टी एच एफ की डेफिशिएंसी हो जाती है तो फिग्लू का लेवल बढ़ जाता है। अगर हिस्टिडीन का लोड अपन देते हैं, पहले ऐसा टेस्ट करते थे जिसको फिग्लू टेस्ट बोलते हैं, तो हिस्टिडीन का लोड पेशेंट को दे देते थे। अगर मान लो उसमें ये टी एच एफ की डेफिशिएंसी है तो फिग्लू का लेवल बढ़ जाएगा और वो यूरिन में पास आउट होगा, और वो अपन मेजर करते थे, ठीक है। आजकल नहीं करते, वो अपन अभी आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। वैसे कर ही दिया डिस्कस, और रहना क्या है। पांचवी रिएक्शन प्यूरिन रिंग के अंदर, ठीक है, अपन ने बात करी थी एक तो सी एट रिंग और एक सी टू। तो सी एट वाला जो है वो उसके अंदर मिथाइलिन टी एच एफ से बन रही थी वो, और ये सी टू वाली जो है ये फॉर्माइल टी एच एफ से बन रही थी। तो ये सिंथेसिस ऑफ प्यूरिन्स के अंदर भी इसका मेजर रोल है, ठीक है। तो सिंथेसिस ऑफ प्यूरिन्स हो गया, पिरिमिडीन हो गया, ये डी टी एम पी, उसके बाद होमोसिस्टीन टू मिथियोनिन हो गया, ग्लाइसिन टू सीरीन हो गया और हिस्टीडीन वाला मेटाबॉलिज्म हो गया, ठीक है। तो ये folic acid की मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शंस है। folic acid में क्यों पढ़ रहे हैं ये, क्योंकि इसका एक्टिव फॉर्म टी एच एफ होता है और इन सब रिएक्शंस में ये अपने टी एच एफ होता है, ठीक है। होमोसिस्टीन में मिथाइल टी एच एफ, इसमें मिथाइलिन, मिथाइलिन और इसमें आपका टी एच एफ और इसमें methylene T H F C eight और formyl T C H F, T H F C two, ठीक है। तो ये कई बार MCQ आते हैं तो ये याद करना, अब ये तो रटना ही पड़ेगा, ठीक है, इसका तो कोई ऑप्शन ही नहीं है अपने पास, ठीक है। तो ये अपन ने इसके कोएंजाइम फंक्शंस देख लिए, ठीक है। अब अपन देखते हैं डेफिशिएंसी, ठीक है। तो डेफिशिएंसी सबसे पहले देखते हैं कॉजेस, क्या क्या कॉज हो सकते हैं डेफिशिएंसी के, ठीक है। डेफिशिएंसी मैनिफेस्टेशंस बाद में देखेंगे, पहले देखते हैं क्यों हुई डेफिशिएंसी, क्या कॉज है डेफिशिएंसी के, ठीक है। और ये जो विटामिन B9 है ये मोस्ट कॉमन इसमें डेफिशिएंसी होती है, मोस्ट कॉमन डेफिशिएंसी देखने को मिलती है, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा डेफिशिएंट विटामिन होता है, ठीक है, कॉमनली देखने को मिलता है इंडिया के अंदर। तो प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी में इसकी डेफिशिएंसी हो जाती है इस क्योंकि रिक्वायरमेंट इंक्रीज हो जाती है प्रेगनेंसी के अंदर, ठीक है। रिक्वायरमेंट इंक्रीज होने के कारण प्रेगनेंसी में इसकी डेफिशिएंसी, इसलिए प्रोफाइलेक्टिकली अपन folic acid की टेबलेट्स देते हैं प्रेगनेंसी में। आपने कभी नोटिस किया हो घर पे या कभी, तो folic acid की जो है वो फर्स्ट ट्राइमेस्टर से देने चालू कर देते हैं ताकि डेफिशिएंसी नहीं हो। और डेफिशिएंसी हो जाएगी तो बहुत ज़्यादा खतरनाक न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स होते हैं जो अपन आगे डेफिशिएंसी मैनिफेस्टेशन में देख रहे हैं। उसके बाद और कैसे हो सकती है, या तो इसका एब्जॉर्प्शन डिक्रीज़ हो गया, कोई भी माल एब्जॉर्प्शन, इंटेस्टाइन में कोई दिक्कत है, एब्जॉर्प्शन नहीं हो रहा। इसका एब्जॉर्प्शन कहाँ से हो रहा था, जेजुनम से हो रहा था, तो कोई जेजुनम में प्रॉब्लम है, ठीक है, जेजुनम में कोई प्रॉब्लम है, या स्प्रू है, सीलियाक डिजीज़ है, ठीक है, इंटेस्टाइन की डिजीज़ है जिससे एब्जॉर्प्शन में दिक्कत हो रही है, ठीक है। और या तो मान लो डाइट में ही नहीं ले रहे हो आप, डाइटरी डेफिशिएंसी है, तो वो कॉज हो सकता है। और क्या हो सकता है, कुछ ड्रग्स होती है, ड्रग्स जैसे कि एंटी कन्वल्जेंट ड्रग्स जो सीजर्स के लिए लेते हैं, हाइडेंटोइन और फेनिटोइन है, वो अगर ले रहे हैं तो इसकी डेफिशिएंसी मैनिफेस्ट हो सकती है, है ना। और हिम एक फोलेट ट्रैप, ये अपन ने वन कार्बन मेटाबॉलिज्म में भी देखा था, और बी ट्वेल्व के अंदर मैं और अच्छे से इसको वापस से रिवीजन करवा दूंगा, पर अभी नहीं बताऊंगा। उससे पहले आप सोचो कि फोलेट ट्रैप क्या होता है कि बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी होती है तो साथ साथ में folic acid की भी डेफिशिएंसी मैनिफेस्ट होती है। ये अपन ने वहाँ पे डिस्कस किया था, और बी ट्वेल्व में वापस देखेंगे क्योंकि बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी पढ़ेंगे जब बताना ही पड़ेगा, तो फोलेट ट्रैप है तो ये हो सकती है डेफिशिएंसी, ठीक है। तो ठीक है भाई, इन सब चीज़ों से हो गई डेफिशिएंसी। अब मैनिफेस्ट कैसे करेगी ये डेफिशिएंसी, मैनिफेस्टेशंस क्या होंगे इसके, ठीक है। तो अब देखते हैं अपन deficiency manifestations of folic acid deficiency. तो सबसे पहले रिड्यूस्ड डीएनए सिंथेसिस। क्यों डीएनए सिंथेसिस क्यों रिड्यूस हुई, क्या रिएक्शन पड़ी अपन ने? D T M, D U M P से डी टी एम पी बन रहा है और इससे पिरिमिडीन बन रहा है, इससे प्यूरिन बन रहा है, ठीक है, और फाइनली डीएनए का सिंथेसिस हो रहा है। पर अगर folic acid की डेफिशिएंसी है तो decrease D T M P level, purines नहीं बनेंगे, पिरिमिडीन्स नहीं बनेंगे, तो सेल साइकिल क्या हो जाएगी, अरेस्टेड हो जाएगी, ठीक है। सेल डिवीजन जो अरेस्ट हो जाएगा, डीएनए सिंथेसिस क्योंकि इनिबिट हो रहा है तो सेल साइकिल अरेस्ट हो जाएगी, ठीक है। तो साइटोप्लाज्म की तो साइटोप्लाज्म का तो डिवीजन होता रहेगा, पर न्यूक्लियर का डिवीजन जो है वो कम हो जाएगा, और इसको अपन बोलते हैं न्यूक्लियो साइटोप्लाज्मिक एसिंक्रोनी, ठीक है, कि उनके बीच में जो सिंक्रोनी थी वो टूट गई है, ठीक है। साइटोप्लाज्म तो डिवाइड होता जा रहा होता जा रहा है, ठीक है, और न्यूक्लियर डिवीजन डिले हो गया आपका। इसके कारण क्या होगा कि आपकी जो है वो साइटोप्लाज्म तो बढ़ता जा रहा है, पर न्यूक्लियर की जो वो है तो मैक्रोसाइटोसिस देखने को मिलती है, और macrocytic RBC picture, macrocytic blood picture देखने को मिलती है। इससे होता है मैक्रोसाइटिक अनीमिया या फिर मेगालोब्लास्टिक अनीमिया भी अपन कहते हैं, वो बी ट्वेल्व और बी नाइन की कंबाइंड डेफिशिएंसी से होता है, ठीक है। तो इसलिए बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी में अपन को बी नाइन की डेफिशिएंसी में मैक्रोसाइटिक अनीमिया देखने को मिलता है। बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी में भी सेम ही यही होता है, पर उसमें क्या होता है कि न्यूरोलॉजिकल मैनिफेस्टेशंस भी पर्सनस में देखने को मिलती है, वो इसमें एबसेंट होती है, ठीक है, फोलेट में एबसेंट होती है, बी ट्वेल्व में तो होती है, फोलेट में ये एफिशिएंट एबसेंट होती है न्यूरोलॉजिकल मैनिफेस्टेशंस, ठीक है। तो सबसे पहला अपन ने देख लिया डीएनए सिंथेसिस रिड्यूस होने के कारण मेगालोब्लास्टिक मैक्रोसाइटिक अनीमिया हो गया, ठीक है। दूसरा और क्या होगा, होमोसिस्टीनेमिया हो जाएगा, होमोसिस्टीनेमिया, होमोसिस्टीन का लेवल बढ़ जाएगा। क्यों होमोसिस्टीनेमिया क्यों होगा? वही रिएक्शन, ये पांच रिएक्शन याद रख लो बस। होमोसिस्टीन से मिथियोनिन बनने में मिथाइल टीएचएफ था, इसकी डेफिशिएंसी, तो होमोसिस्टीन का लेवल बढ़ गया। और कितनी बार ही अपन चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं कि होमोसिस्टीन का लेवल बढ़ता है तो कार्डियोवास्कुलर डेथ्स, कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस के रिस्क बढ़ जाता है, एमआई का रिस्क बढ़ जाता है, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन का रिस्क बढ़ जाता है, ठीक है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है होमोसिस्टीन के लेवल से, ठीक है। तो ये बात कर ली अपन ने। और बर्थ डिफेक्ट्स, मैंने बताया कि इसकी अगर प्रेगनेंसी में अगर इसकी डेफिशिएंसी हो जाती है तो चिल्ड्रन में न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स देखने को मिलते हैं। न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स जैसे कि आप एम्ब्रियोलॉजी में पढ़ते हो, कौन कौन से होते हैं neural tube defects? Spina bifida और एनेंसेफेली, ठीक है। तो चाइल्ड में ये एबनॉर्मेलिटीज़ देखने को मिलती है अगर प्रेगनेंसी में डेफिशिएंसी है, इसलिए मदर को प्रोफाइलेक्टिकली फर्स्ट ट्राइमेस्टर से ही folic acid की टेबलेट्स देनी स्टार्ट कर दी जाती है, ठीक है। तो ये अपन ने बात कर ली। और क्या होगा इसकी डेफिशिएंसी से, और कुछ हो सकता है, कुछ रह रहा है अपन ने, एक मैंने फिग्लू टेस्ट बताया था, ठीक है। तो फिग्लू टेस्ट में वही है, हिस्टिडीन है, ठीक है, हिस्टिडीन का ब्रेकडाउन होता है, फिग्लू बनता है फॉर्म इमिनो ग्लूटामिक एसिड, और उससे फिर बनता है आपका ग्लूटामेट, ठीक है। और इसके लिए चाहिए होता है टीएचएफ। अगर इसकी डेफिशिएंसी है तो फिग्लू का लेवल बढ़ जाएगा और ये यूरिन में एक्सक्रीट आउट होगा, ठीक है। तो मान लो किसी पर्सन में चेक करना है तो हिस्टिडीन का लोड दे दो उसको बहुत ज़्यादा, उसमें कैटाबॉलिज्म होगा। अगर इसकी डेफिशिएंसी है तो फिग्लू का लेवल यूरिन में बढ़ा हुआ मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये कर सकते हैं। अब अपन अगर इसकी सोर्सेज की बात करूँ मैं, तो सोर्स मैंने इसका पहले ही नाम से ही बताया, फोलिक एसिड फोलियम, फिर मतलब leafy vegetables, green leafy vegetables जो होते हैं उनके अंदर इसका मेजर सोर्स होता है, ठीक है। ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जैसे स्पाइनेच हो गया, उसके अलावा ईस्ट जो होता है वो भी अच्छा सोर्स है इसका। उसके अलावा अगर अपन बात करें तो सीरियल्स, पल्सेस, ये सब सीरियल्स, पल्सेस, ऑयल सीड्स हो गई, एग हो गई, ये भी गुड सोर्स है। बट जो मिल्क होता है वो पुअर सोर्स है। फोलिक एसिड का मिल्क, मिल्क में बहुत कम मात्रा में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो मिल्क मत लिखना इसके अंदर, बस एक ये बात ध्यान रखना, बाकी आपकी मर्जी है आप जो लिखो, ठीक है। आरडीए की अगर अपन बात करें रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंस की, तो 200 microgram per day normal adults में, और प्रेगनेंसी के अंदर इसकी रिक्वायरमेंट जस्ट डबल हो जाती है, 400 मिलीग्राम माइक्रोग्राम पर डे, और लैक्टेशन के अंदर इसकी रिक्वायरमेंट होती है 300 अराउंड माइक्रोग्राम पर डे, ठीक है। और थेराप्यूटिक डोज इसकी अगर अपन को डेफिशिएंसी हो गई है तो थेराप्यूटिक डोज अपन कितनी देते हैं, around 1 milligram folic acid per day देते हैं ओरल, ठीक है। और फोलिक एसिड अगर मान लो किसी को मैक्रोसाइटिक अनीमिया हो गया है, मैक्रोसाइटिक अनीमिया हो गया है तो मैंने क्या बताया, बी नाइन की डेफिशिएंसी से भी हो सकता है ये, और बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी से भी हो सकता है, ये मैं वहाँ बताऊँगा आपको। तो उसके ट्रीटमेंट के लिए आपको खाली बी नाइन नहीं देना है, साथ में बी ट्वेल्व भी देना है, मतलब फोलिक एसिड और बी ट्वेल्व कम्बिनेशन में देना है। अगर आपने बी नाइन दे दिया तो बी ट्वेल्व में मैंने आपको बताया न्यूरोलॉजिकल मैनिफेस्टेशंस होते हैं, ठीक है, जो बी नाइन में नहीं होते। तो बी नाइन दे दिया तो भी ये ठीक तो हो जाएगा, macrocytic anaemia will be all right, ठीक है, बट जो है न्यूरोलॉजिकल मैनिफेस्टेशंस और ज़्यादा एग्रीवेट हो जाएंगे, इसलिए हमेशा कॉम्बिनेशन थेरेपी दी जाती है फोलिक एसिड और बी ट्वेल्व की। कभी भी फोलिक एसिड अकेले देने की गलती मत करना, ठीक है। अब अपन देखते हैं फोलेट एंटागोनिस्ट, लास्ट टॉपिक अपना फोलेट एंटागोनिस्ट, ठीक है। तो इसमें दो तीन ड्रग है, वो फोलेट का जो एंटागोनिस्ट है वो याद रखनी है अपन को, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं सल्फोनामाइड्स, एंटीबायोटिक्स है ये, फार्मा में आप पूरी डिटेल में पढ़ोगे, अभी तो खाली दो तीन लाइनें देख बताऊंगा मैं आपको। तो ये सल्फोनामाइड्स हैं, एंटीबायोटिक्स है, ठीक है। बैक्टीरिया को किल करने में अपन यूज़ लेते हैं, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन और इन सब में यूज़ आती है। तो ये क्या होती है सल्फोनामाइड्स, इनमें स्ट्रक्चरल सिमिलैरिटी होती है with PABA, para amino benzoic acid से ये स्ट्रक्चरली सिमिलर होते हैं, ठीक है। देयरफॉर ये क्या करते हैं, कंपिटिटिव इनिबिटन, कंपिटिटिव इनिबिशन करते हैं, कंपिटिटिवली इनिबिट करते हैं फोलिक एसिड सिंथेसिस का, ठीक है। फोलिक एसिड सिंथेसिस का कंपिटिटिवली इनिबिट करते हैं और इसलिए बेनिफिट growth of bacteria, और बैक्टीरिया को ये मार देते हैं, क्योंकि बैक्टीरिया में folic acid, बैक्टीरिया खुद तो डाइट में लेंगे नहीं, ठीक है। तो बैक्टीरिया के अंदर मेटाबॉलिज्म होता है, मैकेनिज्म होता है folic acid बनने का, जो अपन ने देखा था, वही टेरिडीन से पाबा, पाबा फिर ग्लूटामेट जुड़ के और folic acid जैसे बन रहा था। तो ये क्या करते हैं कि कंपिटेटिवली इनिबिशन कर देते हैं उस पाथवे का और ग्रोथ रुक जाती है बैक्टीरिया की। अपने अंदर ये folic acid अंदर सिंथेसाइज करते ही नहीं अपन, अपन डाइट में लेते हैं और उससे ही जो जो काम होता है वो होता है, ठीक है। अपने अंदर नहीं होता तो अपने कोई दिक्कत भी नहीं होती और बैक्टीरिया मर जाता है, ठीक है। तो ये सल्फोनामाइड्स हो गई, ठीक है। अपने अंदर सिंथेसिस ही नहीं होता इसलिए अपन अफेक्टेड नहीं होते इन ड्रग्स से, ठीक है। दूसरी पायरीमिथामिन, ये भी सेम है, फोलेट एंटागोनिस्ट पायरीमिथामिन है, ये भी सेम है। और ये अपन किस में यूज़ लेते हैं, as a anti malarial agent, anti malarial drug के अंदर पायरीमिथामिन। और तीसरी है अमीनोप्टेरिन, अमीनोप्टेरिन एंड अमिथोप्टेरिन, ठीक है। और अमिथोप्टेरिन कुछ नहीं है, वही है जो अपन बात करते हैं मेथोट्रेक्सेट की, ठीक है। तो अमीनोप्टेरिन एंड अमिथोप्टेरिन, और अमिथोप्टेरिन का ही दूसरा नाम है मेथोट्रेक्सेट। तो ये क्या होते हैं, स्ट्रक्चरली सिमिलर होते हैं, structurally similar to folic acid. और ये क्या करते हैं, इनिबिट करते हैं, पावरफुल इनिबिटर होते हैं ऑफ फोलेट रिडक्टेज एंजाइम, ठीक है। और फोलेट रिडक्टेज क्या कर रहा था, अपन ने वही देखा ना, folic acid था, ठीक है, उससे फिर डाइहाइड्रोफोलेट बन रहा था और टेट्राहाइड्रोफोलेट बन रहा था, ठीक है। ओवरऑल पाथवे क्या होता है पता है, टेरिडीन होता है, वो गाबा के साथ कंबाइन कर रहा था, ठीक है। अपने पास बन रहा था सबसे पहले डाइहाइड्रोफोलेट और वो डी एच एफ रिडक्टेज की मदद से बन रहा था T H F reduct tetrahydrofolic acid. तो ये क्या करता है, इस फोलेट रिडक्टेज को इनिबिट कर देता है, इसलिए folic acid की डेफिशिएंसी हो जाती है, ठीक है, folic acid नहीं बन पाएगा, ठीक है। तो ये भी वही सेम मैकेनिज्म ही हो गया, स्ट्रक्चरली सिमिलर है, पावरफुल पावरफुल इनिबिटर है फोलेट रिडक्टेज के, डी एच एफ रिडक्टेज को इनिबिट करते ही है, ठीक है। फोलेट रिडक्टेज, D H F reductase, जो अपना ये डी एच एफ रिडक्टेज था ना यहाँ पे, डी एच एफ रिडक्टेज जिससे ये टी एच एफ बन रहा था, उसको इन्होंने इनिबिट कर दिया, ठीक है। तो folic acid नहीं बन रहा, डिक्रीज कंसंट्रेशन हो गई टी एच एफ की, ठीक है। तो उससे क्या हो गया, decrease D N A formation, D N A formation नहीं होगा क्योंकि डी टी एम पी वाली रिएक्शन याद है ना, और सेल डिवीजन जो हो जाएगा वो आपका अरेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो ड्रग्स होती है मिथोट्रेक्सेट, इसको अपन यूज़ करते हैं as a anti cancer drug. क्यों? क्योंकि कैंसर सेल्स एक्सेसिवली ग्रो कर रहे हैं, उन्हों को अगर रोकना है तो क्या करो, उनका डीएनए सिंथेसिस इनिबिशन कर दो, ठीक है। तो ये उस पाथवे को ब्लॉक करके डीएनए सेल साइकिल को अरेस्ट कर देते हैं और सेल डिवीजन को रोक देते हैं, डीएनए नहीं बनेगा, इसलिए Widely used anti cancer drug है मेथोट्रेक्सेट, अमीनोप्टेरिन और अमिथोप्टेरिन। तो फोलेट एंटागोनिस्ट आए तो आपको ये तीन नाम ध्यान रखने हैं, सल्फोनामाइड्स, पायरीमिथामिन और अमीनोप्टेरिन और अमिथोप्टेरिन जिसको बोलते हैं मेथोट्रेक्सेट, ठीक है। तो ये folic acid था। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके क्या क्या क्वेश्चन आ सकते हैं, coenzyme function, one carbon metabolism, ठीक है, डेफिशिएंसी के कॉजेज आपको पता ही है, सोच के लिख लोगे, मैनिफेस्टेशन देख लेना और ये इससे ही हो जाएंगे, ठीक है। तो ये पांच रिएक्शन अच्छे से याद रखना और फोलेट एंटागोनिस्ट शॉर्ट नोट आ सकता है, ठीक है। तो ये आपका folic acid था। अब अपन पढ़ेंगे बी कॉम्प्लेक्स में लास्ट विटामिन बी ट्वेल्व और फिर विटामिन सी पढ़ के विटामिन की प्लेलिस्ट को ख़त्म करेंगे, ठीक है। और गाइस comment में बताओ कैसा लग रहा है, क्या हो रहा है, ठीक है। तो मिलते हैं अगली Video में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।